हलो गाईज मैं खुशी रहो आपका स्वागत करती है जी नियूज में आज हम लोग आपके सामने लेके आए हैं निर्भिया केस से जुड़ा हुआ बहुत ही बड़ा मामला क्योंकि जू उसके दोशी है उनकी उल्टी गिंती शुरू हो चुकी है और परिवार वालों ने अंतिम मुलाकात की है चलिए जानती है कब उनको फांसी मिलने वाली है और कितने बज़े जैसे आब लोगों को पता है निर्भिया केस काफी समय से चलता आ रहा है और उसे दरान पहले भी काफी बार इनकी जो फांसी है वो खारिच हो गए थी अभी इनको फांसी लगने जारी है इनकी जो चार लोग है इनकी उल्टी गिंती शुरू हो चुकी है 20 मार्च को सुभा साड़े पांच बज़े इनको फांसी लगेगी दोशी मुकेश दोशी विज्जे दोशी पावन इन सबकी अभी अंतिम मुलाकात हो चुकी है इनके परिजनों से और उसे दरान ही सुपरडेंट वहाँ पर मौजूद थे और और भी वहाँ पर कुछ अंतिम मुलाकात करेंगे मेरी लाइफ आगे भी इतनी ज़रा बेकार हो और उसे पहले मैं थोड़ा छुटकारा पारा चाहती हूँ और मैं डिवास लेना चाहती हूँ अब इसके बारे में कोई ख़बर नहीं आई है कि अक्षे को क्या उसकी पत्नी और क्या अक्षे उसको डिवास देगा फांसी से पहले अभी तक इसके बारे में कुछ पता नहीं चला है पर ये जो निर्भिया केस के जो सब लोग इतनी वेट कर रहे थे वो 20 मार्च को सुभा सारे पांच बजे खतम होने जा रही है और इन चार अपराधियों को फांसी होने जारी है हम आशर करते हैं कि जो उनके माता पिता हैं वो काफे ज़्यादा खुश होंगे इस बात को लेके और उस दोरान ही जो कि इस चीज में लड़ाई कर रहे थे जो कि मांग रहे थे नि इनसाफ है तो इनसाफ अगर उनको मिला है तो उनको काफे का खुशी होगी और निर्भिया की आत्मा को भी शांती मिली होगी सुबह सारे पांच बजे बीस मार्च को आई होप आपको चान कर इच लगी होगी इसी के साथ मैं लेती हुजाज़त बबाए टेक केर नमस्कार झाल